हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं KSHITIJ KUMAR, आप सभी को मेरा नमस्कार। तो दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में एक्टिव वॉइस का DEFINITION और उदाहरण जाने थे। तो दोस्तों, अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया गया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग PASSIVE VOICE यानी कर्मवाच्य का DEFINITION और उदाहरण जानेंगे। दोस्तों, हमारा मकसद सिर्फ वीडियो बनाना नहीं है। दोस्तों, हम लोग चाहते हैं कि मेरे जैसे या मुझसे बड़े बच्चे जिनको बेसिक ग्रामर नहीं पता रहता है, उन सबको ये सब जानने में मदद मिले। दोस्तों, हम फ्री में पढ़ाते हैं, किसी का पैसा नहीं लगता है। इसलिए दोस्तों, आप लोग कभी पाँच मिनट दस मिनट निकाल कर मेरी वीडियोस को देखिए और शेयर कीजिए, जिससे कि सारे बच्चों को बेसिक ग्रामर ठीक से पता हो। तो दोस्तों, हम देखते हैं कि मेरे जैसे बहुत सारे मैक्सिमम बच्चे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सबको नहीं पता होता है, लेकिन ज़्यादातर बच्चों को बेसिक ग्रामर नहीं पता रहता है। इसलिए दोस्तों, आप लोग, हम इतने छोटे हैं दोस्तों, आप ये मत समझिए कि हम ब्लैक बोर्ड जितने हैं। नहीं दोस्तों, नीचे जो है वो जुगाड़ लगाया गया है, नीचे ईंट रखा गया है, नहीं तो टेबल रखा गया है, जिससे कि मैं इतना तक पहुंच सकता हूं। दोस्तों, मैं छोटा हूं, मेरी अभी एज क्या है, इसलिए दोस्तों मैं इसलिए पढ़ाता हूं ताकि मेरे जैसे बच्चों को देख के मोटिवेशन मिले कि मैं जब पढ़ा सकता हूं या मैं या याद कर सकता हूं तो आप लोग क्यों नहीं याद कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी ही वीडियोस हम रोज़ डालते रहेंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों आइए आज हम लोग PASSIVE VOICE के बारे में जानेंगे। तो PASSIVE VOICE को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? तो PASSIVE VOICE को हिंदी में कर्मवाच्य कहते हैं। तो पहले इसका DEFINITION जान लेते हैं। तो the change in the form of verb according to time और object is called PASSIVE VOICE। तो दोस्तों इसमें ध्यान दीजिएगा कि इसमें सब्जेक्ट नहीं, इसमें ऑब्जेक्ट लगता है। PASSIVE VOICE में टाइम और ऑब्जेक्ट लगता है और एक्टिव वॉइस में टाइम और सब्जेक्ट लगता है। तो दोस्तों ये ध्यान दीजिएगा। अब दोस्तों इसका हिंदी जान लीजिए। तो कर्म और समय के अनुसार क्रिया के रूप में परिवर्तन को दोस्तों हम लोग PASSIVE VOICE यानी कर्मवाच्य कहते हैं। तो आइए इसका DEFINITION लिख लेते हैं। तो आइए दोस्तों PASSIVE VOICE का DEFINITION। तो the change, the change in the form of, form of verb according, according to time, according to time और object is called, Passive voice. Is called passive voice. दोस्तों the change in the form of verb according to time और object is called passive voice. तो इसका हिंदी, तो दोस्तों कर्म और समय, यानी कर्म और समय क्या है दोस्तों? तो टाइम मतलब समय और ऑब्जेक्ट मतलब कर्म। कर्म और समय के अनुसार, यानी अकॉर्डिंग टू टाइम और ऑब्जेक्ट, अकॉर्डिंग टू टाइम और ऑब्जेक्ट, यानी कर्ता कर्म और समय के अनुसार क्रिया के रूप में परिवर्तन, यानी the change, the change in the form of verb, क्रिया के रूप में परिवर्तन को दोस्तों हम लोग PASSIVE VOICE यानी कर्मवाच्य कहते हैं। तो दोस्तों इसका हिंदी हम आपको ठीक से समझा देते हैं। तो कर्म और समय के अनुसार क्रिया के रूप में परिवर्तन को हम लोग कर्मवाच्य कहते हैं। तो आइए दोस्तों अब इसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दोस्तों, तो एग्जाम्पल ले लीजिए। हमने, हमने एक्टिव वॉइस का एग्जाम्पल आई टीच यू दिया था, तो इसका अब हम लोग PASSIVE VOICE में लिख लेते हैं। तो you are taught, you are taught by me. दोस्तों ये हो गया PASSIVE VOICE में सेंटेंस। अब दोस्तों अब हम लोग बी का रूप, आपने टेंस में देखा होगा कि फ्यूचर में कभी-कभी बी आता है। तो दोस्तों बी किसमें आता है? तो फ्यूचर कंटिन्यूअस में बी आता है, उसके स्ट्रक्चर में बी आता है। तो हम आपको बी का फॉर्म बता देते हैं। बी का भी पांच फॉर्म होता है, V one, V two, V three और वी फोर, वी फाइव। तो दोस्तों आइए आपको बी का बता देते हैं। तो दोस्तों वी वन में ये दोस्तों बी का रूप है। तो दोस्तों वी वन में क्या होता है दोस्तों? वी वन में बी ई बी एम और आर आता है दोस्तों। और वी टू में वाज और वेयर आता है। वी थ्री में दोस्तों बीन आता है। वी फोर में दोस्तों बीइंग, बीइंग आता है। और दोस्तों लास्ट वी फाइव में, वी फाइव में, वी फाइव में दोस्तों इज आता है। तो दोस्तों ये हो गए बी के पांचों फॉर्म। तो दोस्तों ऐसे ही बी के फॉर्म होता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको PASSIVE VOICE और बी का फॉर्म ठीक से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों इसे आग की तरह फैलाइएगा। ऐसे ही हम लोग वीडियोस लाते रहेंगे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में।